अगर हम आपसे ये कहें कि आप अपनी गाड़ी से निकलने माले धुएं का इस्तमाल अपनी ही गाड़ी में इंधन की तरह कर सकते हैं तो शायद आप इस बात के यकीन नहीं करेंगे आप शायद हमारी एक और बात ना माने और वो ये कि अगर आप अपने घर के कच्रे को जलाएं तो भी इसके धुएं से आप इंधन मना सकते हैं या फिर कच्रे के धेट से निकलने वाली गैसेस, स्टील या सीमेंट प्लांट से उठता हुआ धुआ या इसी हर एक पॉलुशन करने वाली चीज जो वातावरन में कार्वन डियोकसाइड जैसी ग्रीन हाउस गैसेस छोड़ती है आप उठने वाले हर एक धुएं से इंधन मना सकते हैं, आप इंवें से किसी भी बात पर यकीन नहीं करेंगे लेकिन ये सच हो चुका है और कमाल की बात ये है कि इसका इस्तमाल जल्दी भारत में पाइलट प्रोजेक्ट के अंतरगत शुरू किया जाएगा दरसल US-based company ने एक ऐसा तरीका निकाल लिया है जिसकी वज़े से pollution करने वाली factories या गाडियों के धुएं को इतनौल में convert किया जा सकता है और वो भी अच्छे बैक्टीरिया की मदद से इस company का नाम है Lanza Tech Lab और ये कुछ ऐसे बैक्टीरिया का इस्तमाल करती है जो केवल पॉल्यूटेंट्सी खाते हैं एक्जाम्बल के लिए कार्बन डायोक्साइड, कार्बन मोनोक्साइड, नाइट्रोजन अक्साइड और सलफर जैसे खतरना केमिकल्स इन बैक्टीरिया का खाना होता है और इन पॉल्यूटेंट्स को खाने के बाद ये जीवानू बया प्रोड़क्ट के तौर पे clean ethanol जनरेट करते हैं आपको बता दें कि इस तरीकी का इजात हाली में हुआ है और इसका commercial इस्तमाल चीन की तीन फैक्टरीज करना भी शुरू कर चुकी है भारत की Indian Oil Corporation इसका installation अपनी एक नई रिफाइनरी में करने जा रही है जो फिलाल के लिए अंडर कंस्ट्रक्शन है लेकिन इन आर्टिकल्स में इस नई प्लांट के लोकेशन के बारे में जानकर ये विलेबल नहीं है इसके अलावा, बेल्जियम में आर्सल और मितल की एक स्टील प्लांट में भी ये टेकनोलजी इंस्टॉल की जा चुकी है इस प्रोसेस से निकली इथिनॉल का इस्तमाल प्लासिक बोटल को बनाने के अलावा, गार्मेंट्स, ब्यूटी प्रोडक्स और घरों में इंधन की तरक किया जा सकता है या फिर ऐसी फैक्ट्रीज जो अपने ही धुए से निकली इथिनॉल को फिट जला सकते हैं लैंजा टेक के मुताबिक अभी तक ये करीबन दो लाक मेट्रिक टन ग्रीन गैसिस को बातावरन में फैलने से रोक चुके हैं और इस प्रोसेस के जर्ये एक सो नभे मिलियन लीटर्स एथनॉल का प्रोडक्शन अलड़ी किया जा चुका है अभी ये टेकनलोजी छोटे लेवल पे सेट अप की गई है लेकिन इसके कमर्शिल लेवल पे प्रोडक्शन के लिए कुछ और डेवलपेंट की जा रही है जिससे दुनिया भर की पॉलुशन करने वाली फैक्टरीज में इन इंस्टॉल किया जा सके लेंजा टेक ने इस टेकनलोजी को फिलाल के लिए सीक्रेट रखा है इसलिए एथन ओल गैसे से प्रोड्यूस कैसे होता है इसके बारे में अभी कोई भी जानकारी अविलेबल नहीं है इस कमपनी के ओफिशल्स ने बताया कि चीन की जिन तीन फैक्टरीज में इस सेटप को इंस्टॉल किया जा चुका है वहाँ इन बैक्टिरिया इसको पॉडर की फॉर्म में भेजा जाता है इतनॉल को फिलाल एग्रिकल्चरल वेस या गन्य से बनाया जाता है लेकिन इसके लिए एक बड़ा इंफ्रेस्ट्रक्चर खड़ा करने की जरौत पड़ती है लेकिन इस आविशकार की मदद से काफी कम इंवेस्मेंट करने की जरौत ही पड़ेगी और गन्य जैसे raw material की दिक्कत भी खतम की जा सकेगी अब ये कहने की जरौत नहीं है कि भारत में इतनॉल मिश्रित फ्लेक्स फ्यूल का इस्तमाल शुरू हो चुका है और यहां पर भी ये तकनीक नए आयाम खोल सकती है काफी और जानकारी डेकन हेरल के इस आर्टिकल में अलड़ी दी हुई है इसलिए आप इस आर्टिकल को भी रेफर कर सकते हैं हमने गौर किया कि आपको हमारा कॉंटेंट पसंद आता है लेकिन आप में से बहुत से लोग चैनल को सब्सक्राइब किसी वज़े से नहीं करते आपका इस चैनल से जोड़ना ही हमारे लिए मोटिवेशन का काम करता है इसलिए हम से जोड़ें और कमेंट सेक्षिन में M.I.I. लिखने के बार वीडियो को लाइक भी करते धन्यबार चैनल